Hello guys, welcome to GF Family. तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे S L K versus B R B R का जो मैच होगा सीपीएल का, उसके बारे में हम लोग डिटेल्स एनालिसिस करेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोग हमारा जो टेलीग्राम चैनल पर जरूर ज्वाइन हो जाना, क्योंकि टेलीग्राम पे आपको जो फाइनल टीम होगा प्लस टॉस के बाद जो पंत पिक रहेगा या कैप्टन वाइस कैप्टन जो होगा वो आप लोग हम टेलीग्राम पे ही शेयर करेंगे। तो इसीलिए आप लोग हम लोग हमारा जो टेलीग्राम चैनल पर जरूर ज्वाइन हो जाना। आपको फर्स्ट कमेंट पे लिंक मिल जाएगा, प्लस डिस्क्रिप्शन में भी हम लोग लिंक डाल देंगे, ठीक है। और गाइज जो जो प्लेयर का डिटेल्स होगा, जैसे मैं प्रीव्यू होगा, हम लोग अभी ड्रीम इलेवन पे डिस्कस करेंगे। पहले हम लोग स्टैट्स देख लेते हैं प्लेयर का ए टू जेड, जो जो प्लेयर का कैसा आपकी रिसेंट फॉर्म है उसके हिसाब से फिर हम लोग ड्रीम इलेवन पे जाके डिटेल्स एनालिसिस करेंगे। तो गाइस आप रिसेंट मैच जो कल जो इससे पहले जो मैच हुआ था, देखिए ग्राउंड जो है ना सेम ग्राउंड पे मैच होगा, लेकिन अभी हम लोग देखिए जो कल का मैच हुआ उसका अगर आप लोग समरी देखेंगे तो अब सेम ग्राउंड पे मैच होगा। तो जो कल का जो मैच हुआ उस पर आप देख सकते हैं फर्स्ट बैट जिसने किया था वन एट्टी सेवन रन किया था और ऑल आउट हो गया था, फिर सेकंड भी उसमें उसमें भी ज़्यादा विकेट गिरा था। तो ओवरऑल आप मान के चलिए बैलेंस पिच रहेगा, आ, लेकिन थोड़ा सा आप सेकंड बैट को थोड़ा सा ज़्यादा मदद मिल सकता है। लेकिन कल, कल का जो आज का जो मैच हुआ था, मतलब मॉर्निंग में जो मैच हुआ था उसमें क्या है थोड़ा सा ज़्यादा रन आ, हो गया था, इसीलिए सेकंड इनिंग्स में पूरे। लेकिन आप मान के चलिएगा सेकंड इनिंग्स को थोड़ा सा ज़्यादा फेवर कर सकते हैं और बैटिंग को ही ज़्यादा फेवर करने के ज़्यादा चांस रहे। बाकी जो इससे पहले जो मैच हुआ था ट्वेंटी टू में, उसका आप स्कोर कार्ड आप देख सकते हैं, जिसमें मोस्ट ऑफ द मैच में सेकंड बैट ने ही आराम से विन किया है, ठीक है। और बाकी समरी जो है आप देख सकते हैं, फर्स्ट इनिंग्स में पेसर्स ने 44 विकेट लिया और सेकंड इनिंग्स में 43 विकेट लिए, विकेट लेकर गया है। तो और स्पिनर ने आप देख सकते हैं स्पिनर को बैलेंस मतलब दोनों इनिंग्स में ही उतना डिफरेंट नहीं है, तो आप मान के चलिएगा जो इंपॉर्टेंट स्पिनर रहेगा वो थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म करके दे सकते हैं। बाकी जिसका हेड टू हेड रिकॉर्ड होगा या जो जिसका रिसेंट फॉर्म अच्छा होगा उसको आपको बैक करके चलना होगा, ठीक है। तो ओवरऑल आप देख सकते हैं पेसर्स पेसर्स और स्पिनर्स को, स्पिनर्स का विकेट तो 87 पेसर्स का विकेट है और स्पिनर का 41 विकेट है। और विकेट और जो बारबाडोस का जो प्लेयर स्टेट्स है आप देख सकते हैं, आर क्लार्क विकेट के से रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं, उतना खास नहीं होगा। आप लेना चाहते हैं तो ग्रैंड लीग में जरूर रोटेट करेगा। एलिवन का आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं, पाँच मैच में जैसे एक मैच में अच्छा खासा रन किया, बाकी उतना खास परफॉर्म नहीं है। रॉबमैन पॉवेल बहुत अच्छा प्लेयर है, बैट बॉल दोनों से परफॉर्म करके देता है। आप ग्राउंड पे रिकॉर्ड भी अच्छा खासा है, आप इसको जरूर अपने टीम में रखिएगा या मस्ट पिक होगा आपके टीम में। रिसेंट फॉर्म भी बहुत बढ़िया है। डी फेरारे ये हार्ड हिटर बैट्समैन है, बैट बॉलिंग भी पार्ट टाइम कभी कभी कर लेता है, लेकिन हार्ड हिटर बैट्समैन है और रिसेंट फॉर्म इसका थोड़ा सा अच्छा ही है दिख रहा है। आप देख सकते हैं एवरी मैच में इसका कुछ ना कुछ स्कोर है, तो अब इसलिए आप इसको आपके लिए पंत पिक भी हो सकता है, आप इसको जरूर अपने टीम में रख सकते हैं। स्मॉल लीग में भी आपके लिए पंत पिक होगा, ग्रैंड लीग में भी आपके लिए बहुत अच्छा खासा पिक हो सकता है। के वॉकमैन रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं, उतना खास नहीं है, आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हैं अगर लाइनअप में आएगा। एथेनेस ये बहुत अच्छा प्लेयर है, बॉल बैट दोनों करते हैं और बहुत बेहतरीन बैट्समैन भी है और बॉलिंग भी पार्ट टाइम कर लेता है। तो आप इसको जरूर अपने टीम में स्मॉल लीग ग्रैंड लीग जाओ, आप जो भी खेल रहे हैं उसमें आपके टीम में ये मस्ट पिक होगा आपको, क्योंकि ये कुछ ना कुछ आपको पक्का पॉइंट देके जाएगा। ऑलराउंडर सेक्शन में आप जेसन होल्डर, आप हेड टू हेड रिकॉर्ड देख लीजिए, रिसेंट फॉर्म भी इसका देख सकते हैं, ठीक है।
और वेन्यू रिकॉर्ड भी देख लीजिए, तो रिसेंट फॉर्म भी बढ़िया है और हेड टू हेड रिकॉर्ड भी देख सकते हैं कि मोस्ट ऑफ द टाइम ये परफॉर्म करके ही जाता है और मिडिल ऑर्डर में बैटिंग भी करता है, खास करके फास्ट बॉल पे तो आपके लिए बहुत बढ़िया पिक होगा। सेकंड बॉल पे एज ए कैप्टन वाइस ना करेंगे तब भी चल सकता है, ठीक है। काइल मायर्स रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं, रिसेंट फॉर्म फॉर्म तो उतना खास नहीं दिख रहा है, बट क्या है सीपीएल में अच्छा खासा परफॉर्म करके गया था, इसीलिए उसको वेस्ट इंडीज टीम में भी मौका मिला था। आप head to head record record भी देख लीजिए, जिसमें देखिए उतना क्या है ना ये इम्पैक्ट कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं होता है most of the time, but क्या है ना ये ड्रीम टीम में मोस्ट ऑफ द टाइम आ जाता है, तो इसीलिए आप इसको अपने टीम में जरूर रखिएगा। ये most of the time dream team में आ ही जाता है। और फास्ट बैट सेकंड बैट दोनों का आप स्कोर कार्ड देख लीजिए, वेन्यू का भी देख लीजिए, हेड टू हेड का भी देख सकते हैं। और रामकिम कॉर्नेल ये बहुत अच्छा ऑलराउंडर है, आप इसका इस हेड टू हेड रिकॉर्ड भी देख सकते हैं, मतलब ये बहुत कम गेंदों पे ज़्यादा रन करता है, आप इसको ज़रूर अपने टीम में रख सकते हैं। हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, प्लस रिसेंट फॉर्म भी बहुत अच्छा है, तो आपके टीम में ज़रूर आपके टीम में होना चाहिए। जस्टिन ग्रेव्स आप रिसेंट फॉर्म इसका देख सकते हैं। आ, उसके बाद आप एन यंग, नाइम यंग इसका इसका नाम है, बहुत अच्छा बहुत अच्छा बैट बॉल, ये बैट भी अच्छा करता है और बॉल भी अच्छा करता है। आप रिसेंट फॉर्म इसका देख सकते हैं, रिसेंट फॉर्म में इसका अच्छा खासा परफॉर्म भी आपको दिख सकता है। महेश तीक्षणा नहीं खेलेगा तो इसके बारे में कोई डिस्कस नहीं। आर वैंडर मारवे आप रिसेंट फॉर्म इसका बहुत बढ़िया है और मोस्ट ऑफ द टाइम में विकेट लेके जाते हैं, आपके लिए पंत पिक हो सकता है। खास करके देखिए बैटिंग भी थोड़ा सा अच्छा खासा मतलब बैटिंग भी कर लेता है, तो ये आपके लिए बैकअप मिल सकते हैं। ओबर्ट मकाई का आप हेड टू हेड रिकॉर्ड देख सकते हैं, बहुत बढ़िया हेड टू हेड रिकॉर्ड है, बट रिसेंट फॉर्म जैसे इंडिया सीरीज हो रहा था उसमें उतना खास परफॉर्म नहीं किया, लेकिन अगर फास्ट बॉल करेगा तब आपके लिए बेहतर पिक हो सकता है। आर सीमन रिसेंट फॉर्म अच्छा है, बट ग्रैंड लीग में जरूर आपके लिए अच्छा खासा पिक हो सकता है। उसके बाद काइस अहमद अफगानिस्तान का प्लेयर है, हेड टू हेड रिकॉर्ड एक मैच में खेला उसमें दो विकेट मिला, उसके बाद वेन्यू रिकॉर्ड भी अच्छा है और head to head recent form भी बहुत बढ़िया है, तो आपके लिए अच्छा खासा पंत पिक होगा, बहुत कम लोग इसको लेके जाएगा। बाकी देखिए इनमें से जो भी प्लेयर लाइनअप में आएगा तो आप इसको जरूर ट्राई कर सकते हैं, जैसे जे बिशप इसका रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया है, अगर लाइनअप में आएगा तो आप जरूर ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। एसएल का जो प्लेयर है वो पिछले मैच में आप लोगों को हमने दिखाया था, बाकी आप देख लीजिए जिस जो जो मैच का जो जो प्लेयर का आपको रिकॉर्ड चाहिए आप देख सकते हैं, रिसेंट फॉर्म भी देख सकते हैं, हेड टू हेड रिकॉर्ड भी देख सकते हैं। मैं धीरे धीरे स्क्रॉल करके देता हूँ क्योंकि कल का एक आज ही इन लोगों का मैच हुआ था मॉर्निंग में, जिसमें हम लोगों ने डिटेल्स एनालिसिस किया था। आप देख सकते हैं head to head record du Plessis का बहुत बढ़िया है, फास्ट बैट सेकंड बैट दोनों में ही अच्छा खासा रिकॉर्ड है, प्लस ग्राउंड पे उतना खास रिकॉर्ड नहीं है, बट सबसे दिक्कत वाली बात है इसका रिसेंट फॉर्म, जिस रिसेंट फॉर्म में इसने जस्ट एक मैच में दस के ऊपर रन किया, उसके अलावा किसी भी मैच में दस के ऊपर रन नहीं किया था। रिसेंट फॉर्म इसका आप देख सकते हैं। तो रिसेंट फॉर्म को देखते हुए आप ग्रैंड लीग, जैसे पिछले मैच में मैंने आपको बोला था, इस मैच में भी बोल रहा हूँ, आप इसको ड्रॉप करने का भी रिस्क ले सकते हैं। खास करके स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ड्रॉप करने की आप पंत अगर ड्रॉप करेंगे तो आपके लिए अच्छा खासा पंत पिक हो सकता है, ठीक है, ड्रॉप करने का। सेन विलियम्स बहुत बढ़िया प्लेयर है, कम मोस्ट ऑफ द टाइम ये पॉइंट देके जाते हैं, आप इसको जरूर अपने टीम में बैक कर सकते हैं। राजा पक्ष नहीं खेलेगा। उसके बाद आपका डिस्कार्टे है, अगर खेलेगा तो आप जरूर ट्राई कर सकते हैं। रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया है और अच्छा प्लेयर भी, अच्छा ऑलराउंडर भी है। के मिलियस उतना खास नहीं होगा, आप गुर्जी ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर। सिकंदर राजा पिछले मैच में जस्ट दो ओवर बॉल किया था और बैटिंग से भी फ्लॉप गया था। और आज के मैच में आपके लिए पंत पिक होगा, आप इसको जरूर ग्रैंड लीग स्मॉल लीग दोनों में आपको तो मस्ट पिक होगा, प्लस आप कैप्टन वाइस कैप्टन तो जरूर करिएगा आज के मैच में। रॉस्टन चेस पिछले मैच, आज का जो मैच होता उसमें हीरो था ये, मतलब बैट बॉल दोनों से ही हीरो था। आप आपके आज तो सब लोग इसको कैप्टन वाइस कैप्टन करके जाएगा, लेकिन आपको क्या करना है, इसको एज ए प्लेयर आप रखिएगा। हेड टू हेड रिकॉर्ड आप देख लीजिए, प्लस वेन्यू रिकॉर्ड भी इसका देख लीजिए। रिसेंट फॉर्म देखिए, रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं था, but head to head record देखिए, हेड टू हेड रिकॉर्ड में मोस्ट ऑफ द क्या है ना, ये most of the time point कुछ ना कुछ देके ही जाता है, क्योंकि बैट बॉल दोनों करते हैं। और जो वेस्ट इंडीज़ का प्लेयर है उसको थोड़ा सा ज़्यादा फेवर भी करेगा, क्योंकि मैच जो है आप पता ही है सी पी एल मैच है, तो सी पी एल में थोड़ा सा वेस्ट इंडीज़ का पेपर प्लेयर जो है ना उसका ही ज़्यादा फेवर होगा। तो आप वेन्यू रिकॉर्ड भी देख सकते हैं, वेन्यू पे उतना खास रिकॉर्ड नहीं है, बट हेड टू हेड में अच्छा है, प्लस रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं है, तो उसके चलते आप आपका टीम में जैसे बहुत लोग लेके जाएगा, इसीलिए आपके टीम में मस्ट पिक होगा, प्लस फॉर्म भी बहुत अच्छा दिख रहा है पिछले मैच, आज का मैच में जो परफॉर्म किया। आर प्रीमियस आपके ये पंत पिक होगा, पिछले मैच आज के मैच में जो मैच होता उसमें बैटिंग भी बहुत बढ़िया किया, लेकिन बॉल एक ओवर गया था जिसमें ज़्यादा रन पड़ गया था इसको। तो आप ग्रैंड लीग में तो इसको जरूर ट्राई करिएगा, और ग्रैंड लीग में जिसमें भी ट्राई करें एक दो टीम में इसको कैप्टन वाइस कैप्टन करते हैं, क्योंकि किसी भी मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ग्रैंड लीग में हो सकते हैं। के पी आर ई अगर लाइनअप आएगा तो जरूर ट्राई कर सकते हैं। एम फॉर जस्ट तीन ओवर बॉल किया था, लेकिन रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया है इसका। वेन्यू रिकॉर्ड भी एक मैच खेला था जिसमें एक विकेट इसको मिला था, आप इसको जरूर, जैसे पिछले मैच खेला था उसमें एक विकेट मिला था इसको, आप इसको जरूर ग्रैंड लीग में रेथ ओवर में पिछले मैच में जो आज का मैच होता उसमें लास्ट ओवर बॉल किया था इसने, तो आप इसको जरूर अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं, आपके लिए पंत पिक होगा। पहले दो ओवर किया था, उसके बाद लास्ट लास्ट में एक ओवर बॉल किया था। अल्जरे जैसे आपकी टीम में मस्ट पिक होगा, चाहे फर्स्ट बॉल करे सेकंड बॉल करे, इवन कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप कर सकते हो। इसका होम ग्राउंड है और रिकॉर्ड भी आप देख सकते हैं ग्राउंड पे, मतलब तीन विकेट चार विकेट करके रिकॉर्ड विकेट है इसका, और हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अच्छा है, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है, वेन्यू रिकॉर्ड भी, इसीलिए आपको ग्रैंड लीग में जरूर कैप्टन होता है। हच गोलू ये उतना खास पिक नहीं होगा, आप लेना चाहते हो तो जरूर ले सकते हैं। उसके बाद देखिए इनमें से कोई भी प्लेयर आपको लेना चाहते हैं अगर रिसेंट फॉर्म के हिसाब से, तो जिस जरूर ट्राई कर सकते हैं। जैसे जे रॉयल है, इसका रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया है, तो ऐसे ही कुछ ना कोई प्लेयर अगर आप लेना चाहते हो तो रिसेंट फॉर्म को देखते ही पिक करिएगा, तो आपके लिए अच्छा खासा पॉइंट देके जा सकते हैं। तो गाइस अभी हम लोग ड्रीम इलेवन पे जाएंगे और पूरा डिटेल्स एनालिसिस करेंगे प्लेयर के बारे में कि कौन सा प्लेयर आपको कब लेना चाहिए, कौन को कब छोड़ना है, ठीक है। तो गाइस देखिए विकेट कीपर सेक्शन में आपके लिए एक ही बेहतर ऑप्शन है, वो जॉनसन चार्ल्स, उसके अलावा उतना खास पिक नहीं है, और तो आपके टीम में मस्ट पिक होगा। बाकी डुप्लेसी जैसे मैंने आपको बोला रिसेंट फॉर्म बहुत घटिया है, लेकिन हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छा है, प्लस वेन्यू रिकॉर्ड थोड़ा सा ख़राब है। तो जैसे एक क्या है ना, आज के ये जो पॉइंट दिया ना, ये कैच पकड़ के ही दिया था, तो आप ड्रॉप कर सकते हो, बट क्या मोस्ट ऑफ टाइम ये डीम डीम टीम में आ ही जाता है, क्योंकि कैच पकड़ के रन आउट करके ये डीम टीम में आ ही जाता है। ड्रॉप करेंगे तो थोड़ा सा रिस्की भी हो सकते हैं, बट ग्रैंड लीग में आप जरूर इसको छोड़ सकते हैं। बाकी स्मॉल लीग या मिनी मिनी एस में आपके लिए सेफ ऑप्शन ही रहेगा। सेन विलियमसन आपके टीम में मस्ट पिक होना चाहिए, बट ग्रैंड लीग में इसको जरूर ड्रॉप कर सकते हैं। रॉबमैन पॉवेल आपके टीम में मस्ट पिक होगा। एथनेज जैसे मैंने आपको बोला अठारह परसेंट लोग लेके जा रहा है आपके टीम में, चाहे फास्ट बॉल करे सेकंड बॉल करे, आपके टीम में मस्ट पिक होगा। इनमें से कोई अच्छा प्लेयर नहीं है, जो अगर लेना चाहते हैं तो आप ग्रैंड लीग में जो प्लेयर आएगा लाइनअप में उसको ट्राई कर सकते हैं। जैसे मुनरो का रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया है बट अभी नहीं खेल रहा है, अगर लाइनअप आएगा तो जरूर ट्राई करें। डी डी फेरारे आप ये बहुत अच्छा प्लेयर है, आप इसको रिसेंट फॉर्म भी इसका बहुत बढ़िया, बारह परसेंट लोग लेके जा रहे हैं, इसको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हैं। रस्टन चेस पिछले मैच का हीरो था, आप देख सकते हैं, बट इस मैच में आप एज ए प्लेयर ही रखिएगा तो आपके लिए बेहतर होगा, ठीक है। जेसन होल्डर, काइल मायर्स दोनों आपके टीम में मस्ट पिक होगा, चाहे फास्ट बॉल करे सेकंड बॉल करे। जैसे अगर जेसन होल्डर को अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहते हैं तो फास्ट बॉल पे ही करिएगा तो आपके लिए बेहतर है। सिकंदर राजा को आपके टीम में जरूर रखिएगा और आप इसको आज के मैच में बैक भी करिएगा। Even small league grand league game में दोनों most of the match team में अगर कैप्टन वाइस कैप्टन करेगा तो आपको ग्रैंड लीग का पॉइंट दे के जा सकता है। कैप्टन वाइस कैप्टन का ड्रीम टीम में भी dream team captain vice captain हो सकता है। रामकिम कॉर्नेल अच्छा खासा ऑलराउंडर है, आप इसको जरूर अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। लेकिन ये क्या है ना, हिट और मिस टाइप प्लेयर है तो इसीलिए बट क्या है मोस्ट ऑफ द टाइम ये स्कोर कर ही जाता है और हेड टू हेड रिकॉर्ड भी इसका बहुत बढ़िया था और रिसेंट फॉर्म भी बहुत अच्छा है, तो इसीलिए आपको अपनी टीम में इसको जरूर रखिएगा। आर प्रीमियस मैंने इसके बारे में भी आपको बोला था कब लेना है कि नहीं लेना, मैंने जब डिटेल्स बोला था तब बोल दिया। और मैथ्यू फोर्ड के बारे में भी मैंने आपको बोल दिया। अल्जीरा जोसेफ का होम ग्राउंड है, आपके टीम में मस्ट पिक होगा, इवन आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। ओबेड मकॉय का रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं है बट फास्ट बॉल पे थोड़ा सा अच्छा पिक होगा, सेकंड बॉल पे मे बी उतना खास ना हो बट फास्ट बॉल पे जरूर अच्छा पिक होगा। है हॉज गोलू उतना खास नहीं होगा, आप लेना चाहते हैं तो जो ले सकते हैं क्योंकि रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं है। वैंडर मारे का रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया, अगर लाइन अप में आएगा तो जिसको जरूर अपने टीम ग्रैंड लीग में रोटेट करेगा। इवन आप मिनी एसएल खेल रहे हैं तो उस पर आप इसको जरूर आपके टीम में पाँच पिक होता है। क्योंकि सी सोले ये बहुत अच्छा बॉलर है, पिछले मैच में मार पड़ा था बट इसको आप बैक करिएगा, या आपको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी इसको एक दो टीम में करिएगा, आपको कैप्टन का भी पॉइंट देके जा सकते हैं। क्यू अहमद बहुत अच्छा प्लेयर है ये, अच्छा स्पिन बॉलिंग करता है, आप इसको जरूर अपने टीम में पंच पिक हो सकता है आपके लिए, स्मॉल लीग में भी पंच पिक हो सकते हैं, ग्रैंड लीग में भी आपके लिए पंच हेड टू हेड रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है, प्लस ग्राउंड पे भी अच्छा रिकॉर्ड है और रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है, तो आप इसको जरूर अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। बाकी देखिए इनमें से कोई भी खेलेगा तो जैसे स्टार्स दिखाया उसके हिसाब से आप ट्राई कर लेना। तो गाइस अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो फिर लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। बाकी अभी हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.